दुनिया का सबसे प्रसिद भूद बंगला है इंगलेंड का बोरली रेक्टारी बोरली रेक्टारी बंगला किसी साधारन व्यक्ति का घर नहीं बलकि इंगलेंड के पादरी का निवा स्थान था हेरान की बात है कि इस बंगले में मैरिन लाइरिन नामा के एक तपस्वीनी की आत्मा सन 1863 से निरंतन भटक रही है यही नहीं कभी कभी बंगले के इर्द गिर्द मेरी लाइरन को भूतिया गुडोग और बग्यों पर गुंगता देखा जा सकता है फॉकमिस एंड लिजर्ड्स ऑफ ब्रिटेन के अनुसार सरव ब्रथम बॉरली रेक्टारी भवन में पादरी एच्टी बुल रहने आये थे जब जब बुल सहाब निजी कमरे में आराम करने के लिए जाते तब तब उन्हें खिड़की में जूमती एक काली परचाई एक काली चाया भाइबित किया करती थी यह देखकर बुल अपने होश हवास खो बैटते और खोफ जदा हो जाते सन 1927 तक काली परचाई काली चाय द्वारा खिड़की में जुमने घचना जारी रही फिर हैरी बुल अपने पिता के पत पर पादरी नियुक्त हुए वक्त के सांसांद भूत ने और जोर पकड़ लिया अब तो भूत दिन के समय भी दिखाई देने लगा और तो और पादरी के नोकर चाकर माली और डाक्ये को भी भूत ने तंग करना शुरू कर दिया था उस भूत ने पूरे घर को पूरे बंगले वालों को परिशान करना इस तरह से शुरू कर दिया था दिन होती ना राद और वो उन्हें परिशान करने आ जाया करता था। हैरी बुल ने शिक्र ही भूत के भय से त्याग पत्र दे दिया। नए पादरी इरिक स्मित ने कारिभार संभाला। इरिक स्मित के आते ही मैरिन लाइरन के भूत ने आतंग मचा दिया। दीवार और परिटारी भवन भेज दिया। समनाता हैरी प्राइज डेली मिरर के लिए रोचक सामागरी एकत करने के सिलसे में इस हैरत के मामले की बारीकी से जाच करने लगा। जाच परताल के दौरान एक दिन अचानक हैरी के सिर पर मौंबत्या आगी दी। वह बहुत घबरा गया क् उसके अलावा अन्य कोई नहीं था। उसके मन में एक सवाल उठा। कि अगर कं में कोई नहीं है। और यहां मैं अकेला हूं फिर मौंबत्या मुझ पर फेकी किसने। और आखिर इस कमरे में कौन है जो मुझ पर मौंबत्या फेक रहा है। इस घटना के पश्चात हैरी को भी भूत प्रेतों पर यकीन होने लग गया थोड़ी दिनों में बोरली रेक्टारी भूत के हमले की खबर इंग्लेंड के सभी समाचार पत्रों के मुख़ प्रश्टों पर सुर्क्यों में छपी सारे न्यूस पेपर्स ने फ्रेंट पेश पर ही इसकी खबर दी कि बोड़ी लेक्टारी पर भूत का आवास है प्रेत आत्मा के दिनों दिन बढ़ते आतंक से पादरी इरिक स्मित बहुत ज़रा परिशान हो गए उन्हें भी अब डर लगने लगा कि यहाँ पर तो धेर सारी प्रेत आत्मा आये हैं और इनके प्रकोफ से कौन बचा सकता है हमें इसलिए वो भी बहुत ज़रा परिशान हो गया और परिशानी में आकर उन्होंने भी फैसला कलिया कि वहाँ चले जाएंगे और आखिरकार उन्होंने भी पादरी के पत को त्याग कर भूत से मुक्ती पाली फिर इरिक्स स्मित की जगा लाइनर फोरेस्टर अपनी धर्म पतनी मरीना सही बौरली रेक्टारी बंगले में पधारे सन 1930 से 1934 के बीच बंगले की सभी दिवारों पर मारीना फोरेस्टर के नाम पैंसल से भूत द्वारा संदेश दिखे जाने लगे दिवारों पर इस पश्ट अंग्रेजी भाषा में लिखा होता जिसका मतलब था मारीना मेरी सहायता करो उत्तर में मरीना दिवारों पर लिखती मुझे तुम्हारी बात समझ में नहीं आई इस पश्ट बताओ इस तरह उन दोनों में लंबे समय तक संदेशों का सिलसिला चरता रहा मरीना और भूत के बीच परस पर लिखित संदेशों को ध्यान में रखते हुए कुछ लोगों ने मरीना फोरिस्टर पर भी शक किया कि शायद यही सारा माजरा कर रही है और ये बंगले पर इसी ने ये भूत भूत का ढोंग रचा रखा है इसी दोरान समानाता हेरी प्राइस के मन में भी भूत भंगले के रहस्यों को जानने की चिग्यासा बढ़ने लगती है सन 1937 में उसने दोबारा चान बिन के उद्देश से बोरली रेक्टारी एक साल के लिए किरायपल ले लिया एक दिन लाइरन का भूत साक्षाद प्रकट हो गया समान अता हेरी प्राइस के कहने लगा मैं मेरी लाइरन की भठकती आत्मा हूँ 17 माई 1667 को अंधरी रात को मेरी हत्या कर दी गई थी मेरी लाइरन को बोरली रेक्टारी के मिदान में दासंसकारों के बगेर ही दफना दिया गया अता हम मुझे मरकर भी शान्ती नहीं मिली इस घटना के प्षचाद 27 माई 1938 को एक और आत्मा प्रकट हुई और बोली आई रात यह बंगला जलकर खाक हो जाएगा मज़दार बात है कि अग्याद भूत द्वारा की गई अशुप भवेश्यवारी कई महीने पश्चाद सत्य सिद्ध हो गई 27 फरवरी 1949 को प्राता ही किनी रहसे में परिसितियों में बुरा पूरा बरेली रेक्टारी देखते ही देखते आग की लबिटों में स्वाह हो गया समदाता हेरी प्राइज ने सन 1943 में इनी खंडरों के भगीचों की खुदाई करवाई लगभग तीन फूट नीचे से किसी अग्याद यूती का कंकाल निकला हैरी प्राइज का दावा है कि वह कंकाल मेरिन लाइरन का ही है उसने मेरिन लाइरन की इच्छानुसार अस्तियों को पुर्ण 10 संसकारों के साथ कबरस्तान में दफना दिया बहरेहाल भूद बंगले के 6 खंडरों में आज भी मेरिन लाइरन का भूद गोमता नजर आता है बोरली रेक्टारी बंगला पूरी तरह खाक हो जाने और मेरिन लाइरन की इच्छानुसार दफना जाने के बावजूद पिछले सवा सो सालों से भूद का भटकना एक रहसी माई पहली बनकर आज भी वहाँ पर घटित हो रहा है आज तक कोई पता नहीं कर पाया कि वहाँ पर आखिर किसका भूत है और वो क्या चाहता है और आखिर वो आत्मा हम लोगों से क्या चाहती है इंसानों के बीच वो आत्मा क्यों रह रही है और उसको अभी तक मुक्ति क्यों नहीं मिली आखिरकार वो उस बंगले में क्या कर रही है और उसकी हत्या किस तरह से की गई और कैसे की गई ये राज भी उसी के साथ दफन हो गया और उसके बाद समध आता हैरी भी कभी उस बंगले में नहीं गया क्योंकि वो जानता था तो उस बंगले में जाना यानी के अपनी मौत को दावत देना है और वो ये भी जानता था कि हो नहो इसके बीचे कोई ना कोई ऐसी कहानी जरूर छिपी है जिसके चलते वो आत्मा आज भी यहां पर भटक रही है और वो हो नहो किसी नहीं से इंतकाम क कि आग को बुजाने के लिए ही भटक रही है समवालाता है हैरी ने बहुत कोशिश की कि उस कहानी के बारे में पता कर सके वहां के आसपास के लोगों से लेकिन ये कहानी इतनी जारा पुरानी थी कि इसके बारे में पता करना याने के घांस के डिर में से सुई निकालना लेकि इसी तफ्तीश में समवालाता हैरी अब पढ़ चुका था हैरी प्राइस के मन में बहुत सारे सवाल थे और बहुत सारी जिग्यासा है थी जो उसकी बढ़ती जा रहा थी इस केस को लेकर और उसके बाद उसने चानबिन करना शुरू कर दी तकरीबन दो तीन साल तक वो इस मा कहानी सुनाना शुरू की समवालाता हैरी ने उसकी पूरी कहानी सुनी और उसने बताया कि उसकी आत्मा को शांती आज भी इसलिए नहीं मिली है क्योंकि जिस कंकाल को हैरी ने दफनाया था वो कंकाल दरसल उसकी बहन का था और इसका कंकाल आज भी उसी जमीन के नीचे लेकिन उसके मन में सवाल उभर रहे थे जिससे वो आत्मा भी भाब चुकी थी और उसने कहा कि तुम जो पूछना जाते हो पूछ सकते हो तो उसने कहा कि तुम्हारी कहानी क्या है और तुम्हें कैसे हत्या की गई और कैसे माना गया और लोगा क्या हुआ तो उसने बताया कि मेरी हत्या यहां के ही एक फादर ने की थी जिसने मेरे जिसम से अपनी हवस की भूख मिटा कर मुझे यही पर कतल करके दफना दिया उसने यह भी नहीं सोचा कि मेरी आत्मा को मुक्ती मिलेगी या नही और उसके बाद मेरी आत्मा जब यहां पर भठगने लगी तो मैंने उससे अपना बदला भी ले लिया लेकिन उसके बाद मेरी आत्मा को मुक्ती ना मिली और फिर इस बंगले में जो भी कोई फादर आता तो मुझे उसके अंदर वही फादर दिखता था जिसने मेरे साथ वो दुश्करम किया था और इसी वज़ा से मैं उन फादरों को भगा दिया करती थी और इसी वज़ा से सारे फादर्स यहां पर टिक नहीं पाते थे बहरेहाल उन में से किसी ने भी मुझे से बात करने की या मुझे से मेरे हाल को पूछने की कोशिश ना की इसलिए मैंने उन सब को यहां से भगा दिया एक तुमी थे जिन्होंने तफ्तिश करने की की कि मेरे साथ अखिर हुआ क्या है इसलिए मैं तुम्हारे सामने प्रकर्ट हुई और तुम्हें सारी कहानी बता रही हूँ अगर इनसान को बेमोट मार दिया जाए और उसका अंतिम संसकार सही से ना किया जाए तो उसकी रूह हमेशा के लिए यहीं पर भठकती रहती है और उसके बाद अचानक से वो आत्मा वहां से गायब हो गई समाला था हैरी प्राइस ने उस जमीन को फिर से खुदवाया उसे एक कंकाल महिला का और मिला और उसने फिर उसको दफना कर उसका अंतिम संसकार किया और इस तरह उसकी आत्मा को शान्ती भी मिल गई